ऐसे ही guys, welcome back to this channel. अभी मैंने रिसेंटली मतलब कुछ पाँच दस मिनट पहले ये बुक ख़त्म की है जिसका नाम है ZERO TO ONE. और आज वैसे भी कोई टॉपिक मिल नहीं रहा था तो मुझे लगा कि इसी के बारे में आज बात करते हैं। तो ZERO TO ONE एक स्टार्टअप्स के अराउंड एक बुक है। आज हम इसमें हर एक चैप्टर में नहीं जाएंगे क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगर आप बुक पढ़ रहे हैं तो बुक में हर एक चैप्टर आपने पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये बुक बुक बहुत अच्छी है और एक अलग बुक है। मतलब ये नॉर्मली ऐसे बुक्स मिलती नहीं है, बड़ी अलग तरीके से लिखी हुई है। तो इसलिए मैं हर एक चैप्टर में तो नहीं जाऊँगा मैं, लेकिन मैं ऑलमोस्ट बुक में जो भी मेन मेन चीज़ें हैं वो सब आपको समराइज़ करके बता दूँगा और फिर आप डिसाइड करना कि आपको बुक पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। तो शुरू करते हैं फिर वीडियो को। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, टाइप नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और लोगों के साथ शेयर कीजिए वीडियो को अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे तो। सो यस, शुरू करते हैं फिर वीडियो को। राइट, तो बुक के ऑथर PETER THIEL है। तो PETER THIEL खुद एक एंटरप्रेन्योर है। PETER THIEL PayPal के को फाउंडर है। तो आपको जैसे पे पेपाल तो पता ही होगा सबको कि पेपाल एक फिनटेक कंपनी था। पेपाल आप सबको पता ही होगा कि नाइनटीन नाइन्टीज़ और फिर 2000 में सबसे ज़्यादा ऑनलाइन पेमेंट या फिर ऑनलाइन करेंसी के लिए यूज़ किए जाने वाला कंपनी था। वो अभी भी एग्जिस्ट करता है। बहुत सारे ट्रांजैक्शंस जो होते हैं वो पेपाल के थ्रू होती है। लेकिन वो टाइम पर सबसे ज़्यादा मतलब कि अगर कोई सबसे ज़्यादा अगर कोई बड़ा कंपनी था फिनटेक में तो वो पेपाल ही था। तो उसके को फाउंडर है ये, तो उन्होंने ये बुक लिखी है। तो बेसिकली नाइनटीन नाइन्टीज़ नाइनटीन एटीज़ में एक वो जो एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया था यूएस में, तो फिर उन्होंने उसके बारे में सबसे पहले तो बात की है। तो स्टार्टिंग से उन्होंने पूरी ये स्टोरी बताई है। तो ये बुक एक स्टोरी के फॉर्मेट में उन्होंने प्रेजेंट की है कि हर एक फेज़ में कैसे कैसे चीज़ें चेंज होती गई है और उसी में उन्होंने अलग अलग जो मतलब उनके लर्निंग्स है वो शेयर की है। सबसे पहले तो उन्होंने वही वो इकोनॉमिक क्राइसिस के बारे में बात की है, जहाँ पर सारी जो कंपनीज थी जो बहुत ज़्यादा मतलब लॉस में गई थी। फिर उसके बाद उन्होंने सिलिकॉन वैली का फॉर्मेशन बोला है कि सिलिकॉन वैली कि सिलिकॉन वैली में इतना ज़्यादा स्टार्टअप कल्चर कैसे आया, उसमें इतने ज़्यादा स्टार्टअप्स कैसे फॉर्म हुए। उन्होंने ये भी बताया कि एक पॉइंट पर ऑलमोस्ट हर एक दिन सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ मिलियन की फंडिंग रेज हो रही थी वो टाइम पर, और इतने ज़्यादा स्टार्टअप्स खुल रहे थे और उन्हें फंडिंग्स भी मिल रही थी क्योंकि वो टाइम पे जो भी वीसीज थे, मतलब जो वेंचर कैपिटलिस्ट मतलब जो इन्वेस्टर्स होते हैं, वो वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे कि ये जो टेक टेक कंपनीज होती है या फिर जो भी सॉफ्टवेयर ओरिएंटेड चीज़ें हो रही थी उसमें सबसे ज़्यादा वो लोग इंटरेस्टेड थे। इसमें बहुत सारी चीज़ें मतलब कि आपने सुनी होगी वो क्लियरली उन्होंने लिखी है, जैसे कि फेसबुक का फॉर्मेशन कैसे हुआ, उसके बाद गूगल का कैसे हुआ, गूगल पहले कैसे था फिर अभी कैसे हो गया। माइक्रोसॉफ्ट के बारे में बोला है कि पहले कितने पहले एक टाइम पर जो वो सबसे ज़्यादा लीड कर रहा था, उसके बाद क्या हुआ, फिर एप्पल का अचानक से ग्रोथ कैसे हो गया, ये सब चीज़ें उन्होंने कवर की है। तो बहुत इंटरेस्टिंग मतलब लगता है वो पढ़ने के लिए। अगर आप थोड़े भी स्टार्टअप कल्चर के फ़ैन हैं या फिर आप थोड़े भी टेक के भी फ़ैन हैं तो आपको बहुत मज़ा आएगा ये बुक पढ़ने में, क्योंकि अलग अलग फेजेस में कैसे कैसे चीज़ें डेवलप होती गई, कैसे कैसे इवॉल्व होती गई चीज़ें, ये सब वो उन्होंने ये सब चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने कवर की है और आपको मज़ा आएगा बहुत ज़्यादा पढ़ने में, क्योंकि आपको पता चलेगा कि हर एक फ़ेज़ में, मूविंग फ़ेज़ में जो भी कंपनीज टिकी हुई है वही आज हम देख रहे हैं। और ऐसे कितनी सारी कंपनीज़ है जो बन के चली भी गई और आज उनका कुछ नामो निशान भी नहीं है, लेकिन एक टाइम पर वो सबसे ज़्यादा मतलब कि लीड कर रही थी मार्केट में, पूरे मार्केट को उन्होंने मतलब पकड़ लिया था। लेकिन तभी भी आज वो कंपनीज़ नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका मॉडल जो है वो सस्टेनेबल नहीं था। तो उन्होंने मॉडल, बिजनेस मॉडल कैसे होना चाहिए, एक कंपनी का बिजनेस मॉडल कैसे होना चाहिए, इवन एक चैप्टर पूरा उन्होंने डेडिकेट किया है फाउंडर्स के ऊपर कि फाउंडर कैसे होने चाहिए, अलग अलग कितने टाइप के फाउंडर्स होने चाहिए। उन्होंने डिस्कस किया है कि उनके पेपाल में ही छः फाउंडर्स थे, तो छः फाउंडर्स अलग अलग रीजन से आते थे, अलग अलग बैकग्राउंड से आते थे, तो वो कैसे हेल्प किया उन्हें, वो सब उन्होंने चीज़ें बताई है। और भी बहुत सारी चीज़ें बताई है। उन्होंने ये भी बताया कि पेपाल जो है, आपको अगर पता होगा तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको नहीं पता होगा तो मैं बता देता हूँ कि पेपाल को तो आपको पता नहीं होगा तो इलॉन मस्क भी पेपाल के टीम का एक हिस्सा थे। मतलब कि उन्होंने एक फ़ेज़ में उन्होंने उसमें भी काम किया था जब उन्होंने कंपनी टेक ओवर कर, कर ली थी, मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट्स होती है उसका जो कॉन्सेप्ट है वो इंट्रोड्यूस किया था इलॉन मस्क ने। तो फिर यही सब चीज़ें भी उन्होंने बताई है। उन्होंने टेस्ला के बारे में या फिर स्पेसएक्स के बारे में भी उन्होंने बताया है कि अचानक से वो वो कंपनीज़ जो मतलब लोगों को लग भी नहीं रहा था कि नासा के आगे कोई जा सकता है या फिर नासा के साथ भी कोई डील कर सकता है, तो स्पेसएक्स ने जाके उनके जो रॉकेट्स है का अल्टरनेटिव निकाला, फैल्कन जो आप सुनते हैं आजकल जो रॉकेट्स है वो यूज़ करता है नासा खुद उनके लॉन्चेस में। तो ये सब चीज़ें कैसे हुई, इतना ज़्यादा मतलब इम्पैक्ट कैसे कर दिया इलॉन मस्क ने या फिर टेस्ला ने या फिर स्पेसएक्स ने, तो ये सब चीज़ें उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से बताई है। उन्होंने सारे जो भी को फाउंडर्स फाउंडर्स आपने सुने होंगे, अपने नैपस्टर के बारे में सुना होगा तो नैपस्टर के बारे में भी बहुत अच्छे तरीके से लिखा है कि शॉन पार्कर के बारे में भी बताया है कि जो इंट्रोड्यूस हुआ था ये पूरे स्टार्टअप कल्चर में एक क्रिमिनल जैसे कि उसे हैकर करके बोलते थे लोग, लेकिन उन्होंने लेकिन उसने one of the fastest growing brand बनाया जो था नैपस्टर, लेकिन फिर से उसका फॉल हो गया क्योंकि उसका सब सस्टेनेबल मॉडल नहीं था। लेकिन उसके बाद फिर से वो फेसबुक का प्रेसिडेंट बन गया। तो ये सब चीज़ें कैसे हुई, ये सब चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से लिखी है बुक में। और और जो सिलिकॉन वैली, सबसे मेन चीज़ तो वो खुद सिलिकॉन वैली के पार्ट है, तो उन्होंने इतने अच्छी तरीके से बुलाई कि अलग अलग फाउंडर्स कैसे थिंक करते हैं वहाँ पर, अलग अलग वीसीज़ के साथ कैसे बात होती है, ये सब चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से लिखी है। तो अगर आप थोड़े भी स्टार्टअप कल्चर के फ़ैन है तो ये रेकमेंड तो करूँगा मैं बुक, बहुत अच्छी बुक है ये, आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। एक दो चीज़ें मैं बोलना चाहूँगा कि ये बीच बीच में कुछ कुछ जगहों पर थोड़ा सा आपको एक्सटेंडेड लगेगा कि बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ही कुछ चीज़ें जो छोटे मतलब छोटे स्पैन में या फिर पेजेस में लिखी जा सकती थी वो उन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सटेंड कर दी। बीच बीच में थोड़ी सी आपको बोरिंग भी लग सकती है बुक, लेकिन एट the and ये बहुत अच्छी बुक है। एंड एंड के चैप्टर्स भी बहुत अच्छे हैं। बीच में इन्होंने ग्रीन मतलब कि एनवायरनमेंट के ऊपर भी उन्होंने बात की है कि कैसे सस्टेनेबल पूरा एनवायरनमेंट हो सकता है या फिर जो भी स्टार्टअप्स आ रहे हैं वो कैसे हेल्प कर सकते हैं ये सब प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, ये भी ये भी उन्होंने बात की है। उसके बाद उन्होंने एआई के बारे में बात किया है कि मशीन और मशीन क्या टेक ओवर कर सकती है ह्यूमंस के ऊपर, तो ये सब चीज़ें उन्होंने डिस्कस की है, एआई के बारे में बात की है। तो ऑल इन बहुत ही ज़्यादा अच्छी बुक है।
एक स्टार्टअप का फाउंडेशन कैसे होना चाहिए, ये सब चीज़ें अगर आपको जाननी है तो आपको बिल्कुल ये बुक मैं रेकमेंड करता हूँ। बहुत अच्छी तरीके से लिखी हुई है और बहुत छोटी बुक है, एक अलग बुक है। मतलब यूजुअली हम लोग ये सब चीज़ों के बारे में ज़्यादा पढ़ते नहीं है या फिर ऐसे लिखा जाता नहीं है। पास्ट के जो भी रिकॉर्ड्स है उसके ऊपर बुक ज़्यादा लिखी नहीं जाती है और उसके ऊपर आपको ऐसे कॉन्सेप्ट्स जो है स्टार्टअप के ऊपर जो जो अलग अलग कॉन्सेप्ट्स है वो समझाए जा रहे हैं, तो आपको इंटरेस्टिंग तो लगेगा ही पढ़ते वक्त। तो यस, ऑब्वियसली मैं सबको रेकमेंड करूँगा। एंड अगर आपके पास टाइम है तो बिल्कुल ये बुक पढ़िए, ऑडियो बुक सुनिए अगर आपको बुक पढ़ना अच्छा नहीं लग रहा है तो। Yes, and I guess that's it from my side guys. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कीजिए लोगों के साथ, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को and stay tuned to this channel. Thank you.